हेलो बच्चों, let's read the question. Question says how many five digit even numbers can be formed from the digits 0, 1, 2, 3 and 4 if repetition of the digits is not allowed. Option A is 50, option B is 16, option C is 90, option D is 60. सबसे पहले हमें फाइव डिजिट्स का इवन नंबर बनाना है। फाइव डिजिट का कोई भी नंबर नहीं बनाना, हमें इवन ऐसा नंबर बनाना है जो इवन हो। इवन नंबर्स कौन से होते हैं? जो टू से डिविजिबल हो। ओके, हमें गिवन डिजिट्स क्या है, पहले यहाँ गिवन डिजिट्स लिख लेते हैं। और repetition of digits not allowed है कि आप एक डिजिट्स को एक से ज़्यादा बार रिपीट नहीं कर सकते। गिवन डिजिट्स हैं zero, one, two, three and four. अब आपको देखिए यहाँ फाइव डिजिट्स का नंबर बनाना है, फाइव डिजिट्स का इवन नंबर बनाना है। इवन नंबर बनाना है तो इवन नंबर बनाने के लिए इस प्लेस पर, यानी इसे मैं कहूँगी यूनिट प्लेस, यूनिट प्लेस पर आप क्या क्या रख सकते हैं, या जीरो होगा या टू होगा या फोर होगा, तभी आपका नंबर क्या बनेगा, इवन बनेगा। अब यहाँ गिवन डिजिट्स में जीरो गिवन है और जीरो पर कंडीशन है, तो हमें केसेस बनाने पड़ेंगे। अगर गिवन डिजिट्स में जीरो नहीं होता तो बच्चे एक ही केस में एक ही बार में काम चल जाता, लेकिन अब यहाँ हमें केसेस बनाने पड़ेंगे। मैंने केस पहला बनाया कि हमने यहाँ पर जीरो फिल कर दिया। अब जीरो तो यहाँ पर फिल कर दिया और एक डिजिट को रिपीट भी नहीं करना, तो यहाँ पर जीरो फिल हो गया, जीरो चला गया। अब आप चार प्लेसेस पर, सबसे पहले प्लेसेस के लिए आपके पास चॉइसेस कितनी है, इस प्लेसेस के लिए चार चॉइसेस है। इन चारों में से एक, दो, तीन और चार में से आप कुछ भी यहाँ लिख सकते हैं। तो नंबर ऑफ चॉइसेस यहाँ कितनी है, फोर। इस प्लेस के लिए नंबर ऑफ चॉइसेस कितनी है, क्योंकि बेटा एक नंबर जो भी आपने सेलेक्ट किया यहाँ पर आप फिल कर देंगे। मान लीजिए लेट से आपने टू फिल कर दिया, जरूरी नहीं है टू, लेकिन आप कुछ तो फिल करेंगे ना। एक नंबर यहाँ से हट जाएगा क्योंकि रिपीटिशन ऑफ डिजिट्स अलाउड नहीं है। अब नेक्स्ट प्लेस के लिए आपके पास कितनी चॉइसेस बच गई, तीन, क्योंकि आप अगर हमने टू पहली पोजीशन पर फिल कर दिया तो यहाँ मैं अब टू नहीं फिल कर सकती, ना मैं जीरो फिल कर सकती, तो क्या क्या फिल कर सकती हूँ, या तो वन या थ्री या फोर। तो यहाँ के लिए चॉइसेस कितनी है मेरे पास, इसके लिए मेरे पास तीन चॉइसेस है। यहाँ पर भी हम इन तीन में से कोई एक फिल कर देंगे। इस प्लेस के लिए चॉइसेस कितनी बच जाएंगी, टू, और इस प्लेस के लिए जो लास्ट में आपका बचा है वन। तो केस फर्स्ट में जब डिजिट्स आपने यूनिट डिजिट्स पर जीरो रख दिया, लिख दें यहाँ पर when unit place is filled with zero, जब आपने यूनिट प्लेस को ज़ीरो से फिल कर दिया तो नंबर ऑफ़ वेज, तो हमारे नंबर ऑफ़ वेज कितने बच गए बने। आप इन सबको फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ़ काउंटिंग लगाएँगे, प्रिंसिपल मल्टी मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल लगेगा, four into three into two into one into इस ज़ीरो के लिए वन भी लिख सकते हैं, नहीं भी लिखेंगे तो भी चल जाएगा। तो ये कितना हो गया, हमारे पास ट्वेंटी फोर वेज मिल गए। अब हम केस सेकंड पर चलेंगे। केस सेकंड में हम केस सेकंड क्या लेंगे, जब हमने यूनिट प्लेस पर टू या फोर फिल किया है, when unit place is filled with two और फोर। चलिए मैं दोबारा बनाती हूँ, one two three four five, ये फाइव प्लेसेस हैं हमारे पास। इन फाइव प्लेसेस में हमने इस प्लेस के लिए हमारे पास चॉइसेस कितने हैं, या तो आप टू फिल कर सकते हैं या आप फोर फिल कर सकते हैं। टू और फोर में से एक नंबर फिल करेंगे यहाँ पर, या मैंने मान लीजिए टू फिल कर दिया, आप फोर भी फिल कर सकते हैं, सिर्फ मैंने टू एक एग्जाम्पल के लिए उठाया बेटा। अब टू मैंने यहाँ मैं डिजिट्स भी दोबारा लिख लेती हूँ, ज़ीरो वन टू थ्री और फोर। टू और फोर में से अगर टू हमने फिल कर दिया, ठीक है, तो अब ज़ीरो तो अभी भी बच गया। इस प्लेस पर अगर मैं ज़ीरो फिल कर दूँ तो बेटा क्या ये फाइव डिजिट का नंबर बनेगा? ये तो फाइव डिजिट का नंबर ही नहीं बचेगा। यानी इस प्लेस पर जो सबसे टेन थाउज़ेंड प्लेस का नंबर है ये, इस पर आप ज़ीरो नहीं फिल कर सकते। तो ज़ीरो को यहाँ वैसे हटाना पड़ेगा हमें यहाँ की पॉसिबिलिटी फिल करने के लिए। यहाँ पर मैं वन थ्री और फोर में से फिल कर सकती हूँ, तो यहाँ पर मेरे पास चॉइसेस कितनी बच जाएँगी, थ्री। यहाँ के लिए कितनी चॉइसेस बच जाएँगी, अब वन थ्री और फोर में से यहाँ एक नंबर आ जाएगा टेन थाउज़ेंड प्लेस पर। मान लीजिए मैंने वन फिल कर दिया तो थ्री फोर ज़ीरो हमने कहीं अब तक फिल नहीं किया, बस यहाँ फिल नहीं कर सकते थे इसलिए मैंने इसको कट किया था। यहाँ पर इस पोजीशन पर मैं ज़ीरो फिल कर सकती हूँ और नंबर जो थ्री और फोर बच गए हैं, क्योंकि यहाँ पर मैंने वन रख दिया ना, आप कोई भी एक नंबर रखेंगे या वन रखेंगे या थ्री रखेंगे या फोर रखेंगे, तभी मैंने थ्री चॉइसेस लिखी हैं। यहाँ पर फिर थ्री चॉइसेस हो गई। ये चीज़ समझने वाली है कि हमने इसीलिए यहाँ से पहले थ्री क्यों आया, क्योंकि हम ज़ीरो को फिल नहीं कर सकते हैं टेन थाउज़ेंड प्लेस पर, इसलिए यहाँ नंबर ऑफ चॉइसेस थ्री है। थ्री में से एक नंबर आप जो भी फिल कर देंगे, नेक्स्ट प्लेस के लिए नंबर ऑफ चॉइसेस फिर थ्री हो जाएँगी, क्योंकि अब यहाँ पर मैं ज़ीरो भी फिल कर सकती हूँ। ओके, और यहाँ के लिए नंबर ऑफ चॉइसेस कितनी बच जाएँगी, टू, और यहाँ के लिए नंबर ऑफ चॉइसेस कितनी बच जाएँगी, वन, और यहाँ के लिए नंबर ऑफ चॉइसेस तो टू थी ही, तो यहाँ नंबर ऑफ वेज हमें कितने मिल जाएँगे सेकंड केस में, three into three into two into two.
ये कितने मिल गए? थर्टी सिक्स अब दोनों केसेस को ऐड कर देंगे हम तो हमारे पास टोटल वेज में इधर लिख रही हूँ टोटल वेज टोटल वेज हो जाएँगे बेटा twenty four plus thirty six that is sixty तो कौन सा ऑप्शन हमारा सही होगा? Option D is correct. Hope you understood it well. Best of luck.